जैसे सागर में अनेक नदियां आकर मिलती है और पता नहीं दुनिया भर के कितने कितने रहश्य सागर में छिपे हुए हैं ऐसे हमारा जीवन भी एक सागर है जैसे सागर में कई नदियां आकर मिलती है तो सागर का रुप विराट बनता रहता है ऐसे हमारे जिवन की गहराई है और जैसे हमारे जीवन की गहराई है और जैसे सागर में अनेक रत्न छिपे हुए हैं और दुनिया भर के पता नहीं क्या-क्या चीज़ें सागर में छिपे हुए हैं ऐसे हमारे जिन्दगी में भी पता नहीं अनंत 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 शक्तियां मनिश्य के जीवन में छिप पुन्य भी मनुष्य के जीवन में चिपा हुआ है पाप भी मनुष्य के जीवन में चिपे हुए है आपको पता है जब समुद्र का मन्थन हुआ था तब उसमें से कई चीजें निकल कर आई पर मैं आपको बता दूँ उनमें से दो खास चीजें निकल कर आई थी उनमें से ए जहर निकल सकता है, मनश्य का जीवन सागर की तरह है, जैसे सागर जहर भी पैदा करता है, और अमरित भी पैदा करता है, ऐसे ही इनसान है, जैसे अमरित के पैदा होने की जगह एक ही है, और और जहर के पैदा होने की जगह एक ही है, वैसे इनसान है, ऐसा नहीं कि हमारे बीत करोध कहीं और से पैदा होता है प्रेम कहीं और से पैदा होता है वैर विरोध कहीं और से पैदा होते हैं शमा कहीं और से पैदा होती है कटुता कहीं और से पैदा होती है आत्मियता कहीं और से पैदा होती है वैर विरोध कहीं और से पैदा होते हैं और मित्रता कहीं और से प जगता है वहीं हमारे बीतर संतोष जगता है मेरे भाई एक मनुश्य है जिसको धन देखकर लोब जग रहा है और वहीं दूसरा मनुश्य है जिसको धन देखकर संतोष जग रहा है एक मनुश्य है जिसको सौंदर्य देखकर काम जग रहा है और एक मनुश्य है जिसको सौंद की दो कमजोरियां होती है एक तो गोरी चमड़ी और एक जादा धन ये जो मजश्चे के मन की दो कमजोरी होती है आप कलपना कीजिए जहां पर पुरी दुनिया भाग रही है धन के पीछे भाग रही है सुखों के पीछे भाग रही है भोगों के पीछे भाग रही है जमीनों के पीछे भागरी है, व्यवस्ताओं के पीछे भागरी है, प्रणाम करो अंडिव्य आत्माओं को जो इन सब को छोड़कर भी आत्मकल्यान के लिए अपने कदम बढ़ा रहे हैं, जहां हमारा मन दो रुपये के पीछे लोब में पागल हो जाता है, जहां हमारा मन चार तक डूबा रहता है कलप ना करो उन दस दस वर्स के बच्चों के लिए जन्होंने आत्म कल्यान के लिए अपने करम बढ़ाए हैं कलप ना करो उन जवानों के लिए जिन्होंने विवाह के दो दो चार साल के बाद भी अपनी धरम पत्नी को साथ लेकर अपने पती को साथ ले के अपने आत्म कल्यान के लिए अपने कदम बढ़ाए है जिन्दगी दोनों की है के वल जीने के तरीके इनसान की जिन्दगी को बदलते है मैंने कहा ना समुद्रही जहर पैदा करता है और दूसरी सचाई ये है कि समुद्रही बोलो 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 अम्बृत पैदा करता है यह हमारे हाथ में हम हमारी जिन्दगी में से अम्बृत पैदा करते हैं या जहर पैदा करते हैं क्या गजब की जिन्दगी होती है जहां इनसान थोड़े थोड़े सुखों के पीछे बाग रहा है वहां कलपना करो किस तरह लोगों ने त्याग और वेराग्य के मार्ग अपनाए अरे भगवान, श्री माहवीर और बुद्ध ने किस तरह से भरी जवानी में अपने कदम सन्यास के तरफ, दिख्षा के तरफ, अभी निश्क्रमन के तरफ, मुक्ती के तरफ, कैवल्य के तरफ, बोधी सत्व के तरफ, आत्म कल्यान के निर्वान और मुक्ष के तरफ बढ़ाए एक वर दिमाग में आप कलपना लीजिए जंबुस्वामी के बारे में जिस व्यक्ति का आज विवा हुआ है आठ आठ सुन्दर सुन्दर राजकुमारियों जैसी कन्याओं के साथ विवा हुआ है और जिनके विवाँ पर एक एक कन्या के घर से करोडो करोडो रुपे का दहेज आया है और जो खुद ही बड़ा अच्छा अमीर पती नगर सेट का बेटा है कलप ना करो जिन्दगी दो बातों पे निरवर करती है तुम भोगना चाते हो तुम मुक्त होना चाते हो तुम संसार में डूबदा चाते हो बाहर निकलना चाते हो जिसको डूबना है वो 80 साल का होकर भी बाहर नहीं निकल पाएगा और जिसको निकलना है वो विवाह की पहली रात में ही अपनी आठ आठ पत्नियों को भी साथ लेकर और प्रभाव जैसे डाकू और पांस सो चोरों को साथ लेकर और अपने माता पिता और पत्नियों के माता पिता को साथ लेकर भी परमात्मा के मारक पर निकल पड़ता है अरे मेरे भाई जहां इंसान छोटी छोटी चीजों के पड़ती 90 साल का बूड़ा हो जाए तब भी उसकी आसकती कम नहीं होती वहां कल्पना करो कोई धन्ना और साली भद्र जैसे महापुरुसों के लिए कि जिन्होंने अपने आत्म कल्यान के लिए किसी के आठ पत्निया थी किसी के बद्तिस पत्निया थी किसी के पास राज वैबो था कोई नगर सेट था लेकिन उन सब को ट्याग करके भी व्यक्ति दो मिनट में निकल पड़ता है अपने आत्म द्यार के लिए केवल इनसान का चिंतन होना चाहिए केवल हम यह कहते रहें सहन्यम लेना है सोचने कहने मात्र से सन्यम नहीं होता है जब तक व्यक्ति उसके क्रियानविती नहीं करता है जब तक व्यक्ति उसके लिए कदम नहीं बढ़ाता है अपनी मनों दशाओं को तैयार नहीं करता है तब तक आदमी कुद कर निकल नहीं सकता है तबी तो कभीर कहा करते थे ना जो गर फूंके आपना और चले हमारे साथ जो दो मिनट में चलांग लगाकर दुनिया से वो नहीं निकल सकता जो सोचता है अच्छा देखता हूँ कल देखता हूँ अच्छा परसो देखता हूँ ठीक है पचास साल का हो जाओंगा न फिर में कभी नहीं मिटेकी कभी नहीं आप क्या समझते हैं हजार पती भग रहा है आप क्या समझते हैं लग पती भग रहा है आप क्या समझते हैं कुड़ो पती भग रहा है आप क्या समझते हैं अरब पती भग रहा है और अरपतित और रल्सकार में भगना दोनों का जारी है पाना दोनों का जारी है जिन्दगी में तिशनाएं दोनों की जारी है जिन्दगी में मुर्चाएं सब की जारी है और इनसे मुक्त होने का नाम ही तो साधना है मैंने कादना साधना के पत्पर फिर से कदम बढ़ाईए अपने को पहले बिलकुल खाली बनाईए जब तक व्यक्ति अपने अंतर मन को खाली नहीं करेगा दिरबल और पवित्र नहीं करेगा मेरे भाई अपनी अंतर दसा को व्यक्ति को तयार करना पड़ता है ये कल्यूग जहां पर हर आदमी बहुत एक संसाधनों में फसा हुआ है पंचम काल में जो इनसान सादू बने वो महान है अरे देवों से भी उंचा और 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 राजाओं से भी उंचा जिस चीज का दुनिया में सम्मान है वही तो ये संयम का स्थान है किसी को दिख्षा लेते वे देखकर केवल वहां के कारिक्रम का ही आनन मत लीजिए और दिख्षा के बाद होने वाले स्वामी बस से का आनन लेकर मत आईए आपे तो दिख्षा लेते वे देखकर अपने अंतर मन को इस बात के लिए तैयार कीजिए अपूर्व अवसर एवो क्या रहे आवसे अरे जारे थाईस हूं बाईयान तर निरग्रंथ जो सर्व कर्म बंधन नन बंधन छेदीने अरे विचरसूं कब महत पुरुसने पंथ जो जब कभी दिख्षा को देखें जब तिर्थंक्रों के दिख्षा कल्यान को संपन करें जब किसी को सैयम जीवन स्वीकार करते वे देखें तो केवल चड़ावा लेने तक अपनी भूमिक आदा ना करें केवल समारों में जाने तक अपनी भूमिक आदा ना करें केवल भोजन जीमनवारी करके आने तक अपनी भूमिक आदा ना करें तब मन में भावना भाए अपूर वा अवसर ऐसा कब कब आएगा श्रीमत राच चंद्र हर इंसान के भीतर में सुईवे वैरग्य को जगाने के लिए उसके आत्म दशा की भावना देने के लिए उसके अंतर मन को निर पूरुस के पन था जो मेरे जीवन में ऐसा अपूर वा अवसर कब आएगा जैसे ये व्यक्ति सैयम के मार्ग पर जा रहा है अरे जब जब मैंने अमीर को देखा मेरा मन भी हुआ कि मैं अमीर बन जाओं जब जब मैंने संपन को देखा मेरा मन भी हुआ कि मैं संपन बन जा जब जब मैं दिख्शाओं की बातें सुनता हूँ कि सूरत में अमुक ने दिख्शा ली 40 क्रुड का त्याक करके कि मुंबई में 4-4 स्य लड़कों ने एक साथ दिख्शा ली कि वहाँ पर एहमदाबाद में 8-8 MBA लड़कों ने एक साथ दिख्शा ली क्या दुबई से आकर दस कन्याएं जो सब डॉक्टर और इंजीनियर थी सब ने एक साथ दिख्षा ली और जब जब सुनता हूं पांच-पांच करड़ो का पैकेज छोड़कर दो-दो करड़ो का पैकेज छोड़कर एक-एक करड़ो का पैकेज छोड़कर और वो सोच तू कब मुक्त होगा सोच तू कब इन धाराओं से बाहर निकलेगा यह संसार के सागर से बाहर निकलने के लिए हमारा उपक्रम कब भड़ेगा हर इनसान को यह आत्मचिंतन करना चाहिए सागर को पार करना यही जीवन की साधना है और सागर में डूप के जिन्दगी खदम कर लेना यही जीवन का समापन है भगवान कहते हैं बहुत ध्यान से सुनना हर जीव के आत्म कल्यान के लिए हर जीव की मुक्ति की साथना करने के लिए हर जीव को आत्म कल्यान का पवित्र मार्ग देने के लिए कहते हैं जब भगवान श्री माहवीर का निर्वान हुआ था और निर्वान से पहले पता है भगवान श्री माहवीर ने अपने सबसे प्रियर शिश्य शुब नाम बोलिए गंदर स्री गौतम स्वामी जिनके लम रोज सुबे सुबे की प्रात्ना में गाते हैं अंगूठ है अम्रित बसे और लब्दितना भंडार श्री गुरु गौतम समर्ये मनवांचित दातार वे गंदर गौतम स्वामी जो भगवान श्री मावीर से बेहद प्रेम करते थे जो भगवान श्री मावीर के परति उनका अनुपम राग था इतना अनुपम प्रेमी वो नहीं होता है जो किसी को अपने प्रेम में फसा और अठका कर रखता है सच्चा प्रेमी वो होता है जो अपने प्रेमी को भी मुक्ति की राहा प्रदान कर दिया करता है और तब भगवान श्री मावीर को पता लगा कि अब मेरा सरीर छूटने वाला है निर्वा गौतम को सही मारगशन न दिया तो मेरे सरी छोटने पर ये और ज्यादा मोह में आकुल व्याकुल हो जाएगा और तब भगवान श्री माहवीर अपने सबसे परमप्रिय शिश्य गंदर स्री गौतम स्वामी को देव सर्मा ब्रामन को परति बोध देने के लिए कहा कि जाओ और जाकर कि उसके जीवन का मारग दे कराओ उसे दिर्मल और पवित्र मारग दे कराओ उसके जीवन में संसकार की धारा दे कराओ तब कहते हैं गंदर गौतम स्वामी निकल जाते हैं देव सर्मा को प्रति बोध देखर के वापस लोट रहे हैं घतना को अब लीज़ेगा आगे और तब अचानक रात के समय में गंदर गौतम स्वामी देख रहे हैं कि पुरा आसमान जग मगा रहा है हजारों लाखों लाख देवी देवता आ रहे हैं जा रहे हैं हजारों नर्नारी जा रहे हैं गंदर गौतम स्वामी चौंक जाते हैं अचानक अर्दरात्री में ये क्या हो रहा है और तब वो कुछ गुजरते हुए देवी देवताओं को रोक कर पूछते हैं कुछ मानुभा को पूछते हैं अजी तुम सब लोग कहां जा रहे हो तब वो कहते हैं आपको नहीं पता अरे जिनके आप सबसे परमा प्रिय शिश्य है भगवान श्री मावीर का क्या हो गया है निर्वान हो गया है और जब ये बात सुनते हैं गंदर गौतम हत्प्रभ रह जाते हैं चौक मैं सोच नहीं सकता मैं जिन्दगी भर जिनके लिए जी रहा था जिनके मुहमाया में जी रहा था जिनके प्रेम में अनुरक्त था भगवान मुझसे इतने मुक्त निकले अरे मैं कौन सा उनका पाउं पकड़ रहा था मैं कौन सा उनको मुक्ष में जाने से रोक रहा था मै आपको पता नहीं था कि आपका निर्वान होने वाला है भगवन आप तो सरवग्य है भगवन मुझे केवल ग्यान नहीं था पर आपको तो केवल ग्यान परम ग्यान मिला हुआ था आप तो सरवग्य है प्रवू आपको तो पता था कि आपको अब मोक्ष होने वाला है और आपने अंतिम गड़ी में अंतिम गड़ी में मुझे दूर कर दिया अहो भगवन आपने ये क्या किया और तभी उधर से एक गुजरते वे देव को गंदर गौतम स्वामी ने पूछा था क्या भगवान ने अपनी देह का विशरजन करते समय मोक्ष मुक्ति और निर्वान के लिए अपने कदम बढ़ाते समय मिरे लिए कोई बात कही तब भगवान के द्वारा गंदर गौतम स्वामी के लिए वो बात में आपको बता रहा हूँ तब भगवान ने उत्त्रा ध्यन सूत्र में गंदर स्वामी के लिए का था तिर्णो हुसी अर्णमम हम किंपनचिट्र से तीरम आगाओ अरे अभितुरपारम गवित्तय समयम गोयम मापमाये तिर्णो हुसी अर्णमम हम बहुत गैरी बात है ये वो संदेश है जो भगवान शी मावीर ने गंदर से गोतम स्वामी के लिए छोड़ा था और ये वो संदेश है जो आज मैं आपको भगवान की और से दे रहा हूँ और तब भगवान ने गंदर गोतम स्वामी से का था कि मैं चाहता था तो तुम्हें अपने पास रख सकता था अपने मोह और राग में तुम्हें और ज़्यादा तुम डूब सकता था पर मैं तेरा आत्म कल्यान करना चाहता हूँ मैं तुम्हारी मुक्ति की व्यवस्था करना चाहता हूँ मैं तुम्हें परम ज्यान केवल ज्यान के आवा से अभिमंडित दिखना चाता हूँ है गौताम, तिर्णों हुसी अर्णमम महम, तुने पूरा सागर पार कर लिया है। द्वारा दिख्शित केवे हजारों सिश्यों ने परम ज्यान प्राप्त कर लिया। जियात्र को आपने आत्म कल्यान के लिया कदम बढ़ा। जो कर्म के विजयता है वो भला कौन से राग में, कौन से द्वेस में, कौन से मोह में, कौन से माया में, कौन से प्रेम में, कौन से दूरिया में अरे वो तो मुक्त आत्मा थी और जाते जाते उन्होंने मुझे भी मुक्ति का पड़ पड़ाया मैं आपको यही कहना चाहता हूँ हर आदमी को अपनी जीवन में मुक्ति का प्रियास करना चाहिए मुझे भी करना चाहिए आपको भी करना चाहिए हर इंसान को अगर इश्वर्ण में अरिहन्तों का मार्ग दिया है सिद्धों का मार्ग दिया है आगम की वानी दी है, तिर्थंकरों का संदेश दिया है, जिन वानी दी है, तो इसलिए दी है, ताकि हम अपने लिए मुक्ति की व्यवस्था कर सके, अगर कोई व्यक्ति को सारे संसादन मिलें, सारी सुईधाएं मिली, तब भी अगरे उसने उसका उपयोग नहीं किया, तो वीतराग प्रभु की वानी मिली है, आगमों का मार्ग दश्षन मिला है, जिनाले में जाकर उनके दश्षन पूजन करने का आनन मिला है, सांबाई की सादना मिली है, समता की सादना मिली है, चौदे गुनिस्थान जैसा मार्ग मिला है, लिश्या मंडल जैसे हमें सिद्दा हमारी रहे गए शुशी प्रभू हमें आत्म कल्यान की पवित्र भावना के साथ हमारी हठेली में मुक्ती की भावना दे रहे हैं और वो कहते हैं तिन्न होसी अरे तुन्हें बहुत सारा अपने आपको तैयार कर लिया अब तो छोटा सा कदम बचाए निकल जा कूद पर छलांग लगा ले क्या करना है याद रखना इस मुक्ती के मार्ग पर वो नहीं आ सकते जो गुनगुने पानी होते हैं क्योंकि गुनगुना पानी न तो भाव बनता है न पीने के काम आता है मुझे इतना सा बताओ पानी को अगर भाव बना कर उपर चड़ाना है तो क्या करना पड़ेगा सोचो, सोचो, सोचो खौलना पड़ेगा जैसे खौलता हुआ पानी भाव बन कर उपर चड़ता है ऐसे ही मजबूत मन के साथ जो व्यक्ति अपने कदम बढ़ाता है वो मुक्ति के मार्ग पर चल पड़ता है भगवान हमें कहते हैं ये संसार सागर है इसमें दो काम होगा अगर तुम्हें तैरना आता है तो पानी का आनन दले लोगे और तैरना नहीं आता तो पानी में डूब के मर जाओगे हमारे पास दोनों विकल्प है हम पानी का तैरने के लिए उप्योग करते हैं कि डूबने के लिए उप्योग करते हैं अगर तैरने का सास है तैरना आता है तैरने का उपक्रम है ये संसार में आये हो पर अगर मुक्ति के अभिलाशा अंदर में है मुक्ति की कारवई भीतर है तो पार कर जाओगे नहीं तो इसी में डूब डूबा के यहीं जन्में यहीं जीए और यहीं जी मर के खतम हो जाओगे और यह उपक्रम एक वार नहीं दो बार नहीं दस बार नहीं इस जीवात्मा ने अनेकों बार किया है यही संसार की धारा में बैठती रही है। भगवान कहते हैं आत्म ज्यान के लिए, आत्म सजक्ता के लिए, अपनी मुक्ती के लिए, हे जीव, आओ, अब सब लोग अपने कदम बढ़ाते हैं। देखो भई, इनसान के पास तूली है, उसके पास दो काम वो कर सकता है। जबान से हमगीत गाते हैं या गालिया निकालते हैं, इश्वन हमें पाउं दिये हैं, तै हमें करना है, कि हमें इन पाउं से मंदिर जाना है, या समझ गए, मधिराले जाना है, तै इनसान को करना है, हमें जीवन मिला है, इस जीवन को हमें संसार में डुबो के खतम करना है या आत्म खल्यान के लिए, मुक्ति के मारगा के लिए, अपने आत्म चंतन के लिए, अपने मोक्षी की विवस्ता के लिए, ठीक है, जी लिया आपने, पचास साल जी लिए, पच्पन साल जी लिए, साथ साल जी लिए, मतलब, आपके पोते भी हो गई, और सैद पोतों के भी रिष्टे ढूनने की तैयारिया हो गई है अब तो निकल पड़ो अब तो छलांग लगा दो और इसके लिए आदमे को एक दिन में नहीं होता है मनस्तित्य त्यार करने पड़ती है जब मैं साड़ साल का हो जाओंगा तब मैं अपने जीवन में ये ये बदलाव लाओंगा जब मैं पैसर साल का हो जाओंगा तब मैं अपने जीवन में ये ये बदलाव लाओंगा जब मैं सतर साल का हो जाओंगा मेरे भाई मन तो पानी की तरह है नीचे जाना हो तो अपने आप जाता है पर उपर चड़ाना हो तो यंत्र का परियोग करना पड़ता है ऐसे हमारा मन है गलत कारियों में दिशा मोड़नी हो तो बिना मोड़े मोड़ जाता है पर अच्छी दिशा में ले जाना हो तो मन को बड़ा समझाना पड़ता है मन को बड़ा साधना पढ़ता है संयम के मार्क पर लाना हो तो मन को बड़ा साधना पढ़ता है आत्म ज्यान का दीप अगर इनसान पाना चाहता है आओ हमें तीली बिली है हम इसे दीप जलाएंगे हमें पाओं मिले है हम इसे सदकर्म करने के लिए कदम बढ़ाएंगे हमें आखे मिली है हम इसे प्रबु दर्शन करेंगे हमें कान मिले है हम इसे जिनवानी सुनेंगे हमें जबान मिली है हम इसे प्रबु का नाम लेंगे हमें हाथ मिला है हम इसे परमात्मा की पूजा करेंगे इन सब को अब मोड देना पड़ेगा हमें और जब तक इनसान मोड देने को तैयार नहीं होगा सुन सुन कर तो सुनतां सुनतां फूटिया कान और नहीं आयो हर्दय में ग्यान सुनते रह जाएंगे सुनते रह जाएंगे पचास सार सतर अस्टी दिन तक सुन लेंगे नबे दिन तक सुन लेंगे पहले भी सुना बाद में भी सुन लेंगे पर सुन करके जब तक उसे क्रियानवित नहीं करेंगे जीवन में तब तक परिणाम नहीं आएगा